और कल जो एक करने वाला है साढ़े पांच सौ वर्षों के बाद अयोध्या नगरी के अंदर निश्चित इतिहास को एक बार फिर से देश की जनता के सामने रखा है। और कल जो एक
अनुज, चलिए अनुज लगातार हमें जानकारी,
पिछले कई दिनों से दूरदर्शन।
जी जी अनुज पूरी कीजिए अपनी बात। चलिए अनुज हमें जानकारियां दे रहे थे कि किस तरह से जो ये दौरा है तमिलनाडु का, जहां पर प्रधानमंत्री ने अनेक मंदिरों का भ्रमण किया, वहां पूजा अर्चना की है, ये अपने आप में बेहद अहम है। और जिस तरह से जिस मंदिर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, कोठंडारामस्वामी मंदिर की, यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि आ, आ, विभीषण का राज्याभिषेक किया गया था। ये एक अकेला मंदिर है पूरे भारतवर्ष में जहाँ पर विभीषण को भी मंदिर में स्थान मिला और उनकी पूजा अर्चना की जाती है। ऐसा भी माना गया है कि स्वामी विवेकानंद ने जब अपना पहला जो जो विदेश दौरा था शिकागो में, उसमें जाने से पहले यहाँ पर वो आए थे। और क्योंकि इसे 1000 साल पुराना माना जाता है। एक और आ, बहुत अहम तथ्य इस मंदिर से जुड़ा हुआ वो ये है कि 1964 में बहुत भयानक चक्रवात आया था, लेकिन वो इस कोठंडारामस्वामी का मंदिर जो है उसका कुछ भी बिगाड़ नहीं पाया और इसकी अपनी ऐतिहासिक और हिंदू शास्त्रों के अनुसार अहम मान्यता है। और यहाँ पर जिस तरह से जब हम बात करते हैं कि विभीषण का प्रभु श्री राम से मिलना और यहाँ से शंखनाद होना उस युद्ध का और ये प्रण लेना कि आ, हार नहीं मानी जाएगी, ये प्रण भारतीय जो हम भारतीय हैं उस भावना को कहीं ना कहीं मजबूत करता है कि किसी भी चुनौती के आगे हम घुटने ना टेक कर बल्कि ये कसम खाते हैं कि कैसे मुश्किलों से पार पाई जाएगी। और ये प्रतिबद्धता जो है वो प्रधानमंत्री में भी साफ तौर पर झलकती है, जिस तरह से प्रधानमंत्री लगातार एक भारत श्रेष्ठ भारत की इस भावना को खास तौर पर जो पंच प्रण हैं उनके साथ जोड़ते हुए जिस नए संकल्प की हम बात करते हैं अमृतकाल में, उसको लेकर आगे चल रहे हैं। तो कोठंडारामस्वामी मंदिर की ये तस्वीरें हैं जहां प्रधानमंत्री विधि पूर्वक पूजा अर्चन करते हुए और खुद प्रधानमंत्री अहम अनुष्ठान कर रहे हैं, कठिन अनुष्ठान कर रहे हैं और एक बेहतरीन शुरुआत कल के आयोजन की हम आज से ही मानते हैं। जिस तरह से प्रधानमंत्री का जो ये दौरा रहा है तमाम अलग-अलग मंदिरों का, खास तौर पर जहां पर प्रभु श्री राम वनवास के दौरान कुछ पल, कुछ क्षण, कुछ समय के लिए रुके और अलग-अलग जो हिंदू मान्यताओं के अनुसार हमने आपको आ, सारी बातें आपसे साझा की। ये इस बात को कहीं ना कहीं रेखांकित करती हैं कि रामायण की अगर हम बात करें तो रामायण किसी भी भाषा में हो, लेकिन उसके संवाद, उसके जो चित, जो, जो, जो उसका चित्रण है वो इस भावना को जोड़ता है। जब हम बात करते हैं मर्यादा पुरुषोत्तम राम की, जो कि सूर्यवीर हैं, कांतिवीर हैं, रघुवंशी हैं, रघुराई हैं, तो जिस तरह से प्रभु श्री राम के सोहर के लिए अब पूरा जो भारतवर्ष है वो अत्यंत उल्लासित है, प्रफुल्लित है। ये आ, कहीं ना कहीं इस बात को भी दर्शाता है कि कैसे जब इन तमाम तथ्यों से आज की युवा पीढ़ी आ, कहीं ना कहीं अपने अनुभव को साझा करती है। देखिए, हमें भी बहुत सी चीज़ें नहीं पता थी, लेकिन जब हम इनको समझते हैं, हम अपने ज्ञान को बढ़ाते हैं, तो हमें मालूम चलता है कि जिस राम रामायण का पाठ या फिर जिस रामायण को हम देखते हैं, सुनते हैं, उसकी आभा कितनी दूर दूर तक फैली हुई है। आप देखिए कि जिस तरह से अनुज बता रहे थे कि कोठंडारामस्वामी मंदिर में आ, रामायण से जुड़े हुए कई ऐसे चित्र कई ऐसे चित्र हैं जो यहाँ की दीवारों पर अंकित हैं। तो आज का जो ये दौरा है।